हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel gk the knowledge में। इसमें हम आज बात करेंगे मुख्यमंत्री की शक्तियों की। मुख्यमंत्री की शक्तियों की हम बात करेंगे, जिससे पहले हम बात कर चुके थे मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद का, कि किस प्रकार उनका नियुक्ति की जाती है, कि कितना उनका कार्यकाल होता है। तो आइए आज शुरुआत करते हैं मुख्यमंत्री की शक्तियां। सीएम यानी मुख्यमंत्री की मुख्यमंत्री की शक्तियों में सबसे पहले होता है, मुख्यमंत्री की शक्ति क्या है कि सबसे पहले मंत्रिपरिषद का निर्माण। मंत्री परिषद का निर्माण सबसे पहले और सबसे इम्पोर्टेंट जो शक्ति है, जो कार्य है इसका, वो मंत्रिपरिषद का निर्माण है। जितने भी जो मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है, लेकिन अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राज्यपाल किसके परामर्श पर करेगा? मुख्यमंत्री के परामर्श पर करेगा। जो मंत्री परिषद क्या होती है, मंत्रियों की एक परिषद होती है, मंत्री परिषद यानी मंत्रियों की परिषद। तो जो अन्य मंत्री है इनकी नियुक्ति राज्यपाल करता है, लेकिन किसके परामर्श पर करता है? मुख्यमंत्री के परामर्श पर। मुख्यमंत्री के परामर्श पर कौन करता है? राज्यपाल करता है। किन की नियुक्ति करता है? अन्य मंत्रियों की, यानी मंत्री परिषद के सदस्यों की। जितने कितने व्यक्ति। और मुख्यमंत्री के पास ये भी पावर है कि कैबिनेट, कैबिनेट राज्य या उपमंत्री, किस व्यक्ति को कैबिनेट बनाना है, किस व्यक्ति को राज्य मंत्री बनाना है और किस व्यक्ति को उपमंत्री बनाना है, इसका निर्णय भी मुख्यमंत्री करता है। मुख्यमंत्री जिस व्यक्ति को चाहेगा उसको कैबिनेट मंत्री बना सकता है, जिस व्यक्ति को चाहेगा राज्य मंत्री बना सकता है और जिस व्यक्ति को चाहेगा उपमंत्री बना सकता है। ये पावर है मुख्यमंत्री के पास। हालांकि नियुक्ति करता है राज्यपाल, लेकिन परामर्श लेता है मुख्यमंत्री का, और मुख्यमंत्री अन्य मंत्रियों की एक लिस्ट तैयार करके राज्यपाल को देता है और राज्यपाल उन्हीं व्यक्तियों को चुनता है, क्योंकि राज्यपाल एक फॉर्मल करता है कार्य, फॉर्मल लेकर अपनी ड्यूटी निभाता है। उसके बाद कैबिनेट, राज्य मंत्री और उपमंत्रियों किस किस को कैबिनेट मंत्री बनाना है उनका निर्णय भी जो है मुख्यमंत्री करता है, जिस प्रकार हमारी मंत्रिपरिषद का निर्माण होता है। उसके अलावा बात करें विभागों का वितरण, विभागों का वितरण, विभागों का वितरण। मुख्यमंत्री के पास ये भी पावर है, जो सीएम है उसके पास ये भी पावर होती है कि किस व्यक्ति को कौन सा विभाग देना है, कि किस व्यक्ति को कौन सा विभाग देना है। विभाग यानी जैसे स्वास्थ्य मंत्रालय की, स्वास्थ्य मंत्रालय किस व्यक्ति को देना है या फिर रेल मंत्रालय को किस व्यक्ति को रेल मंत्रालय दिया जाए, उसका निर्णय भी कौन करता है? सीएम करता है। मतलब विभागों का वितरण भी सीएम ही करता है कि अपनी इच्छा अनुसार किसी भी व्यक्ति को जो है सीएम कौन भी पद प्रदान कर सकता है, वो चाहे स्वास्थ्य मंत्रालय का हो या किसी और विभाग का हो, तो वो इस सीएम पर निर्भर करता है। यानी सीएम ही जो है विभागों का वितरण करता है अन्य मंत्रियों को। इसके अलावा बात करते हैं नियुक्तियों की। जो नियुक्तियां हैं वो भी कौन करता है? मुख्यमंत्री करता है। मतलब जो नियुक्तियां होंगी, कोई भी नियुक्ति जैसे राज्य का राज्य लोक सेवा आयोग, राज्य लोक सेवा आयोग, इसके अलावा बात करते हैं तो महाधिवक्ता, राज्य का महाअधिवक्ता, राज्य इसके अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की बात कर रहा हूँ मैं, अध्यक्ष व उपाध्यक्ष, राज्य का महाधिवक्ता, जो इनकी नियुक्ति है, इनकी नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है और राज्यपाल किसके परामर्श पर करेगा? मुख्यमंत्री के परामर्श पर करेगा। तो इन सभी की नियुक्ति भी राज्यपाल द्वारा की जाती है, लेकिन परामर्श लिया जाता है मुख्यमंत्री का। मुख्यमंत्री कहेगा कि आप इस व्यक्ति को महाधिवक्ता बना दीजिए तो उसी व्यक्ति को महाधिवक्ता बना दिया जाएगा। कहेगा इस व्यक्ति को राज्य लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष बनाइए, उसी को राज्यपाल अध्यक्ष बनाएगा और उसी को उपाध्यक्ष बनाएगा। जो भी सीएम कहेगा वही इसको कार्य करना पड़ता है, क्योंकि ये नाम मात्र का कार्यपालक होता है। अब बात करते हैं सरकार का मुखिया। सरकार का मुखिया जो मुख्यमंत्री होता है, सीएम जो होता है, वो सरकार का मुखिया होता है। क्यों होता है? क्योंकि सभी कार्य, सभी कार्यों का संचालन, सभी कार्यों का संचालन मुख्यमंत्री द्वारा किया जाता है।
जितने भी कार्य होते हैं राज्य के, वो सभी कार्यों का संचालन मुख्यमंत्री करेगा, इसलिए सरकार का मुखिया यही होता है। लेकिन व्यक्तिगत जो राज्यपाल होगा, राज्यपाल वो संवैधानिक मुखिया होता है। संवैधानिक मुखिया राज्यपाल होता है। राज्य का संवैधानिक मुखिया कौन होगा? राज्यपाल होगा। राज्य का संवैधानिक मुखिया राज्यपाल होगा और सरकार का जो मुखिया होता है वो सीएम होता है, क्योंकि सभी कार्यों का संचालन सीएम द्वारा किया जाता है। इसका तो सिर्फ एक नाम होता है, इसके नाम पर किए जाते हैं सभी कार्य। करता ये है, करता धरता ये है, लेकिन नाम इसका होता है, इसीलिए इसको नामात्र का, नामात्र की कार्यपालिका कहा जाता है। कार्यपालिका इसके सिर्फ नाम नाम से होते हैं और सरकार का मुखिया होने के कारण इसको वास्तविक कार्यपालिका कहा जाता है, वास्तविक मुखिया या कार्यपालिका कहा जाता है। और यही अपनी निगरानी में बैठकर क्या करता है? वित्त बजट, वार्षिक बजट को तैयार करवाता है, वार्षिक बजट तैयार करवाता है। इसी की देखरेख में, किसकी देखरेख में? सीएम की देखरेख में वार्षिक बजट तैयार होता है और सभी कार्यों का संचालन कौन करता है? सीएम करता है, क्योंकि सीएम जो सरकार का मुखिया होता है और राज्यपाल जो है एक नाम मात्र का होता है या फिर कहें संवैधानिक मुखिया होता है, इसके नाम पर ही कार्य किए जाते हैं, लेकिन वास्तव में जो कार्य करता है वो सीएम होता है। ठीक है, नियुक्तियां करता है, सरकार का मुखिया होता है कौन? सीएम होता है। अगला पॉइंट है मंत्रिमंडल का पुनर्गठन। सीएम जो है मंत्रिमंडल का पुनर्गठन कर सकता है। पुनर्गठन का मतलब ये है कि अगर कोई मंत्री, अगर मंत्री, कोई भी मंत्री हो जो मुख्यमंत्री की नीतियों को पालन नहीं करता, नीतियों का पालन नहीं करता, मतलब मंत्रिमंडल का पुनर्गठन कर सकता है, ये पावर है किसके पास? मुख्यमंत्री के पास। कैसे है? अगर कोई मंत्री मुख्यमंत्री की नीति का पालन नहीं करता, उसके विरुद्ध कोई कार्य करता है, तो क्या करेगा? उस मंत्री को इस्तीफा देने के लिए कह सकता है, त्याग पत्र देने के लिए कह सकता है कि भाई अगर तुझे मेरे कार्य पसंद नहीं है, मैं जो कर रहा हूँ वो पसंद नहीं है, तो त्याग पत्र दे और चला जा। तो त्याग पत्र उससे ले सकता है। अगर वो त्याग पत्र देने से मना कर देगा तो मुख्यमंत्री क्या कहेगा? राज्यपाल को कहेगा, राज्यपाल द्वारा उसको डिसमिस कर दिया जाएगा। डिसमिस कि भाई तू डिसमिस हो जा, तेरा कोई काम नहीं है, मुख्यमंत्री ने कह दिया, उसी का पालन नहीं कर रहा तो अब देख तेरे को तो निकालना पड़ेगा बाहर। तो राज्यपाल क्या करेगा? फिर उसको डिसमिस कर देगा। तो मंत्रिमंडल का पुनर्गठन करता है। तो अगर मंत्री सीएम की नीतियों का पालन नहीं करता, उसके कार्यों का पालन नहीं करता, उसकी आज्ञा का पालन नहीं करता, तो त्याग पत्र ले सकता है उस मंत्री से। इसके अलावा जो सीएम होगा, अगर वो त्याग पत्र देने से मना कर दे तो जो सीएम होता है वो राज्यपाल को कहेगा कि राज्यपाल से आप इसे अपना इस्तीफा ले लीजिए, इसे इस्तीफा ले लीजिए और इसको हटाइए पद से, मैं किसी और अन्य व्यक्ति को नियुक्त करूंगा। जिस प्रकार जो सीएम है वो फिर अन्य व्यक्तियों को नियुक्त करता है, तो इस प्रकार क्या कह सकते हैं कि वो एक मंत्रिमंडल का पुनर्गठन कर सकता है। दूसरी बात क्या है कि मंत्रिमंडल का अध्यक्ष, मंत्रिमंडल का अध्यक्ष होता है जो सीएम होता है, मुख्यमंत्री, वो मंत्रिमंडल का क्या होता है? अध्यक्ष होता है। अध्यक्ष किस प्रकार होता है कि वो जितने भी अधिवेशन होते हैं उनका संचालन करता है। जो अधिवेशनों का अधिवेशनों का संचालन करना, जितने भी अधिवेशन होते हैं उन सभी का संचालन करना और अधिवेशनों की डेट्स डेट्स डिसाइड करना, जो निर्धारित करना, निर्धारित करना किसका कार्य होता है? यहाँ पे सीएम का कार्य होता है। यानी मंत्रिमंडल का अध्यक्ष होता है और मंत्रिमंडल का अध्यक्ष क्या कार्य करता है कि जितने भी अधिवेशन होते हैं उन अधिवेशनों का संचालन करना, डेट्स का निर्धारण करना, और ये सभी कौन करता है? मुख्यमंत्री करता है। मुख्यमंत्री क्यों करता है? क्योंकि जो मंत्रिमंडल का अध्यक्ष होता है वो एक जो राजनीति को, जो उनके बैठक होती है, इनके सदन को सुचारू रूप से चलाने के लिए इन सभी की देखरेख कौन करता है? अध्यक्ष करता है। और अध्यक्ष कौन होता है? मुख्यमंत्री होता है। इसके अलावा बात करें तो मंत्रिमंडल और राज्यपाल में कड़ी का काम करता है।
राज्यपाल और मंत्रियों में लिंक का कार्य। जो मुख्यमंत्री है वो राज्यपाल और मंत्रियों में लिंक की तरह कार्य करता है। मतलब जो राज्यपाल है डायरेक्ट मंत्रियों से कोई भी परामर्श नहीं ले सकता और ना ही कोई मंत्री डायरेक्ट राज्यपाल से कोई परामर्श ले सकते हैं। उन सभी का कार्य कौन करता है, उनके बीच का जो कार्य करेगा, उनका लिंक का जो कार्य करता है वो सीएम करता है। मतलब अगर राज्यपाल को कोई मंत्रियों से, किसी मंत्री से किसी विभाग की जानकारी लेनी है तो पहले वो सीएम को बताएगा, सीएम बता, सीएम से उसको प्रॉब्लम शेयर करेगा तो सीएम आगे मंत्रियों को कहेगा कि आप इस तरह कोई वारदात हुई है और आप राज्यपाल को बताइए। फिर वो राज्यपाल को बताएगा कि इस प्रकार होगा, ये परामर्श देगा इसको। फिर क्या है कि अगर मंत्रियों को राज्यपाल से कुछ परामर्श लेना होता है किसी भी चीज़ के, किसी भी विषय में, तो जो मंत्री है वो सीएम से बात करेंगे, सीएम फिर उसको राज्यपाल को कहेगा कि ये ये सिचुएशन है, ये ये प्रॉब्लम्स है, आप सॉल्व करिए। तो जो राज्यपाल है वो ना तो सीधा मंत्रियों से बात करता और ना ही मंत्री सीधे राज्यपाल से बात करते। उनके बीच का जो कार्य है वो सीएम करता है। सीएम ही जो होता है वो इनके बीच की कड़ी होता है, इनके लिंक के रूप में कार्य करते हैं, इनका बीच का मीडिएटर कह सकते हैं होता है राज्यपाल और मंत्रियों के बीच का। ठीक है, इसके अलावा बात करते हैं राज्यपाल का परामर्शदाता, राज्यपाल का मुख्य परामर्शदाता। परामर्शदाता जो मुख्यमंत्री होगा वो राज्यपाल का मुख्य, राज्यपाल का क्या होगा, परामर्शदाता होगा, मुख्य परामर्शदाता। क्योंकि जो राज्यपाल है कभी भी किसी भी समय उससे जो मंत्रिमंडल की सूचना प्राप्त कर सकता है। राज्यपाल के पास ये पावर है कि वो किसी भी समय उसकी जो है सूचना प्राप्त कर सकता है या फिर राजनीति के विषय में, किसी भी राजनीति के विषय में उससे सूचना प्राप्त कर सकता है। ये राज्यपाल का, इसलिए राज्यपाल का ये मुख्य परामर्शदाता होता है। कौन होता है? सीएम। कि राज्यपाल जब चाहे सीएम से मंत्रिमंडल के बारे में पूछ सकता है कि किस प्रकार चल रही है, और इसके अलावा अन्य जो राजनीतिक कार्य है, राजनीतिक जो गतिविधियां हैं उनके बारे में भी जानकारी प्राप्त कर सकता है सीएम से। ये इसका, और सीएम को अपनी जान, इसको जानकारी प्रदान करनी होगी, उसको सूचना प्रदान करनी होगी कि इस प्रकार कार्य हो रहा है, इस प्रकार कार्य नहीं हो रहा। तो राज्यपाल का मुख्य परामर्शदाता होता है, ये इससे परामर्श लेगा कि बताइए मुझे राजनीति और क्या क्या करना चाहिए राजनीतिक क्षेत्र में, क्या नहीं करना चाहिए, ये सभी की जानकारी सीएम द्वारा दी जाती है। इसीलिए राज्यपाल का मुख्य परामर्शदाता होता है सीएम। सीएम ही जो है राज्यपाल को बताएगा कि क्या करना है क्या नहीं करना।
तो ये हमने देखी मुख्यमंत्री की पावर्स की क्या क्या पावर्स हैं कि सबसे पहले तो वो मंत्रिपरिषद का निर्माण कर सकता है, दूसरा वो अन्य मंत्रियों की नियुक्ति कर सकता है, तीसरा विभागों का वितरण कर सकता है, किसी भी विभाग को, किसी भी व्यक्ति को विभाग का वितरण दे सकता है। उसके अलावा जितने भी जो मंत्रिमंडल है उसका पुनर्गठन कर सकता है। अगर कोई व्यक्ति मंत्रिमंडल जो मुख्यमंत्री की बातों को नहीं मानेगा, उसकी नीतियों को नहीं अपनाता, तो उससे इस्तीफा ले सकता है। इसके अलावा इन बीच में मीडिएटर का काम करता है राज्यपाल और मुख्यमंत्री के बीच में। इसके अलावा अगर बात करें तो राज्यपाल का मुख्य परामर्शदाता होता है, सरकार का मुखिया होता है कौन? मुख्यमंत्री। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।